हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। मैं दिनेश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी प्यारे बच्चों का Gs Planet क्लासेस जयपुर के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। काफी बच्चों की क्वेरी आ रही थी कि सर जो rpsc 2nd grade science है उसका एक बार आप हमें थोड़ा सिलेबस का आइडिया बता दीजिएगा। तो मैं आज कंप्लीट सिलेबस के बारे में डिस्कशन करने वाला हूं और हमारी Gs Planet क्लासेस जयपुर की जो कंप्लीट टीम है, आपको जो फिजिक्स पढ़ा रहे, केमिस्ट्री पढ़ा रहे दीपक सर, नैन सर, वो अच्छे से डिस्कशन करने वाले हैं जो न्यू सिलेबस चेंजेस हुआ था उसके बारे में, क्योंकि अभी एग्जाम के लिए आपके पास बहुत कम समय बचा है। तो मैं बात करना चाहूँ जो 2nd grade science की, दोस्तों आप लोगों का जो 2nd grade science का है अभी कंप्लीटली मान के चलो ये रिकॉर्डेड हो गया है पूरा कोर्स आपका, 90% कोर्स आपका कंप्लीट हो गया है, जिसको आपको केवल 1999 रुपये मिल रहा है। इसमें First paper का राजस्थान जीके हम आप लोगों को दे रहे हैं कंप्लीटली। उसके अलावा कोशिश करूंगा इंडियन जीके भी दे दूं। बाकी ये मेनली जो फीस है ये सेकंड पेपर के लिए, ठीक है, जिसमें आपको नोट्स वगैरह, एनसीईआरटी, एमसीक्यू, क्वेश्चंस बैक और 18 मंथ के लिए इस कोर्स की आपको validity मिलेगी, ठीक है। ये नंबर है। क्या हमारा परीक्षा का पैटर्न है दोस्तों, देखो दो पेपर होते हैं, एक तो पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। पेपर फर्स्ट के बारे में मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को बताया। हम जो आज बात करने वाले हैं पेपर सेकंड की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। डिटेल एनालिसिस बोले तो पूरा कंप्लीटली सिलेबस के पैटर्न की बात करते हैं। देखो दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बात करना चाहूँ, तीन सब्जेक्ट आएंगे आपके, physics, chemistry and biology. Physics, chemistry और बायोलॉजी प्लस आपके टीचिंग मेथड। अब जो ये फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इसमें आपका नाइन्थ टेंथ का भी है, प्लस में इलेवेंथ ट्वेल्थ का भी है, प्लस में आपका ग्रेजुएशन वाला पोर्शन भी है, ठीक है। तो ये सारा पोर्शन आपका इसके अंदर है दोस्तों। अगर मैं बात करना चाहूँ यहाँ पर Rajasthan public service commission Ajmer वाला जो इसके सिलेबस पूरा डिटेल से इन्होंने डाला है आपका, उसकी बात करता हूँ बायोलॉजी की। बायोलॉजी के सिलेबस मैं बता देता हूँ क्योंकि बायोलॉजी यहाँ पर मैं टीच कर रहा हूँ, बायोलॉजी आप लोगों को मैं पढ़ा रहा हूँ, जिनकी डेमो क्लासेज आपको यूट्यूब के प्लेलिस्ट में देखने को मिल सकती है, या जब आप ऐप डाउनलोड करोगे तो वहाँ पर वॉच डेमो सेक्शन है, वहाँ पर आप चेक कर लीजिएगा। देखो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला चैप्टर बेसिक चैप्टर जो आपके इलेवेंथ का भी है और इसको हम यहाँ पर इन्होंने ग्रेजुएशन में डाल रखा है। सेल आएगा, जेनेटिक्स आएगी, टैक्सोनॉमी आएगी, इकोलॉजी एंड इन्वायरमेंटल बायोलॉजी। तो मतलब ये मान के चलो लास्ट की ट्वेल्थ के आपके चार चैप्टर, बट यहां पर यहाँ पर एक और एक्स्ट्रा पॉइंट्स है जो आप लोगों को मैं अलग से की बना के दूंगा, जो हम ये तो ठीक था, लेकिन जो sanctuaries and national parks with special reference to the state of Rajasthan, तो जैसे केलादेव वगैरह, ये अभ्यारण्य वगैरह है, ये राजस्थान के स्पेशली और डेडिकेटेड किए गए हैं इकोलॉजी में। आप सिलेबस को देखते हो तो हमेशा यहाँ पर हर पॉइंट्स को भी देखा करो, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी ये ट्वेल्थ वाली आप पढ़ लेना, जिसमें, अ, R D N A, recombinant D N A technology हो गई, टूल्स टेक्निक्स हो गई, जीन क्लोनिंग वगैरह, वेक्टर्स डीएनए, ये सब सारे ट्वेल्थ वाले हैं आपके, ठीक है। माइक्रोबायोलॉजी जिसके अंदर आपकी, अ, eukaryota, अ, eukaryotic cells, prokaryotic cells, virus, bacteria, mycoplasma, lichens, तो यहाँ पर हम ये जो यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक सेल्स हम सेल्स में डिस्कस कर लेते हैं, और ये बाकी micro organism, virus, bacteria, mycoplasma, lichens वगैरह जब डिजीज पढ़ते हैं तो वहां भी कवर कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। प्लांट मॉर्फोलॉजी एंड एनाटॉमी, तो ट्वेल्थ, सॉरी इलेवंथ का फिफ्थ एंड सिक्स चैप्टर आपका दे रखा है। वाटर रिलेशन वाला प्लांट फिजियोलॉजी यहाँ पर दे दी, ये भी फोटोसिंथेसिस प्लांट फिजियोलॉजी का चैप्टर है। एंजाइम्स आपके, अ, आपके इलेवंथ क्लास का दे दिया। प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ये भी आपका इलेवंथ क्लास का दे दिया। यहाँ पर एनिमल डेवलपमेंट बायोलॉजी जिसके अंदर आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर दे रखा है ट्वेल्थ क्लास का, इवोल्यूशन ट्वेल्थ क्लास का दे रखा है, human anatomy physiology eleventh क्लास की दे रखी है, ह्यूमन हेल्थ वाला ट्वेल्थ क्लास का दे रखा है। अब आते हैं ये केमिस्ट्री फिजिक्स का, ये सर आपको डिस्कशन करेंगे। मैं अब ग्रेजुएशन बेसिस का मैं एक बार डिस्कस कर लेता हूँ। तो ग्रेजुएशन बेसिस में वही सेल मॉलिक्यूलर बायोलॉजी आपकी दे रखी है दोस्तों, यहाँ पर जेनेटिक्स आपको दे रखी है, एनिमल टैक्सोनॉमी यहाँ दे रखी है, रिप्रेजेंटेटिव एनिमल्स जैसे life cycle, external internal features of, यहाँ पर पैरामीशियम, फेसिला, अर्थवर्म, कॉकरोच और फ्रॉग, इनको थोड़ा सा डिटेल से दे रखा है, अर्थवर्म के बारे में डिटेल से, फ्रॉग के बारे में। तो यहाँ पर ग्रेजुएशन में क्या हो चुका है, जो वहां पर हम एनिमल किंगडम पढ़ रहे थे, वहां पर ये जो एनिमल्स हैं इनको हमें थोड़ा डिटेल से पढ़ना है, ठीक है। टैक्सोनॉमी ऑफ एंजियोस्पर्म्स क्लासिफिकेशन दे दिए यहाँ पर, इनकी हर एक फैमिली की और इसके इंपॉर्टेंस दे दिए यहाँ पर, जैसे यूफोबियसी, सोलेनेसी, मालवेसी, कॉन्वलेंसी, फैबियसी, एस्ट्रोनॉमी। तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ प्लांट्स भी हमें कवर करके जाना है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ एनिमल्स भी हमें कवर करके जाना है। समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो बच्चों? इकोलॉजी एंड इन्वायरमेंटल बायोलॉजी में जिसमें वही सारी चीजें आ गई जो आपकी ट्वेल्थ के लास्ट के चार चैप्टर थी। बायोटेक्नोलॉजी हमें अच्छे से कवर करनी है, genetic engineering, gene transfer technique वगैरह ये सारी चीजें, DNA fingerprint, ethical issues, biopiracy, cryptogams आपको आपको पढ़ने, सीड प्लांट्स पढ़ने, plant anatomy and reproduction in plants. उसके बाद आपको वही प्लांट फिजियोलॉजी को थोड़ा अच्छे लेवल पर, एनिमल डेवलपमेंट बायोलॉजी आपके कुछ extra point, stem cells, totipotency, teratology, aneuploidy वगैरह, टेस्ट ट्यूब बेबी ये पढ़नी है, ह्यूमन फिजियोलॉजी और इकोनॉमिक जूलॉजी। तो यहाँ पर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस आपको सबकी पढ़नी है दोस्तों, प्रोटोजोआ की, एनालिडा की, इंसेक्ट्स की, मोलस्का, सोशलाइज बीज एंड मंकीज। तो इनके भी आज या कल के अंदर आपको मैं नोट्स प्रोवाइड करवाता हूँ।
और जो बच्चे बहुत बेहतर ढंग से हमारे साथ जुड़कर प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप ये कोर्स परचेज कर सकते हो और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हो। कोई भी क्वेरी होती है 9929786377। बाकी अब आगे की सिलेबस केमिस्ट्री के नयन सर, फिजिक्स के दीपक सर आपको समझाएंगे। आज के लिए इतने ही, धन्यवाद, जय हिंद।
हेलो जी, नमस्कार। आप सब लोग कैसे हैं? आई होप सब बढ़िया होंगे। आ, सभी का स्वागत है। चलिए जी, तो आज केमिस्ट्री का जो सेकंड ग्रेड का जो नया सिलेबस आया है हम उनकी बात करते हैं। तो बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो गए यार, पहले क्या था और अब क्या था। देखो कुछ नहीं हुआ है। आ, मैं आपको सच बात बताऊं तो कोई भी ज़्यादा चेंजेस नहीं किया है, बस थोड़ा सा क्या किया, ट्वेल्थ का उठा के ग्रेजुएशन में डाल दिया है बस। जो उसने स्टैंडर्ड लेवल, जो अपना ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का जो टॉपिक्स थे उनको उठा के उन्होंने क्या किया, ग्रेजुएशन लेवल में ऐड कर दिया, ऊपर से उठाया और नीचे कॉपी पेस्ट मार दिया। बस दो चैप्टर हटे हैं मुश्किल से, एक थर्मोडायनेमिक्स हटा दिया है और एक एनवायरमेंटल केमिस्ट्री हटा दी। बाकी कुछ भी ऐसा नहीं, ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। जो आपने पढ़ा है बिल्कुल सब कुछ वही है, बस वो वाला पार्ट हटा के ग्रेजुएशन में डाल दिया, तो सब कुछ है तो वही ना। बस अब पता नहीं ऐसा क्या इन्होंने इतना बड़ा चेंजेस कर दिया, तो इतना घबराने वाली बात नहीं है। देखो आ, मेनली बात करें तो एटॉमिक स्ट्रक्चर में देखो हमने ये चैप्टर पूरा कंप्लीट कर लिया। जो चैप्टर मैंने आपको पढ़ा दिया आ, मैं बिल्कुल आपको उसको बता दूंगा कि ये चैप्टर पूरा मैंने पढ़ा दिया है, बता दिया है, ठीक है ना। जो चैप्टर बाकी रहेंगे उनको मैं सर्कल से दिखा दूंगा, ये भी अपने बाकी है, ठीक है जी, क्लियर है। चलिए तो देखो यहाँ बात करें तो एटॉमिक स्ट्रक्चर, ये हमने टॉपिक को पूरा कवर कर लिया है। ये वैसा का वैसा है जो पहले था, कोई चेंजेस नहीं आए। इसके बाद में chemical bonding and molecular structure, ये भी जैसे था वैसा का वैसा है, ये भी हमने पढ़ लिया है। ये दोनों चैप्टर हम पढ़ चुके हैं, अच्छे से समझा भी चुका हूँ मैं आपको। इसके बाद classification of element and periodicity in property, आवर्त सारणी आप सबने पढ़ी है, तो आवर्त सारणी भी हमने पढ़ लिया है। ये भी ऐसा का ऐसा है, इसमें भी कोई बदलाव नहीं आया, ठीक है, कोई इधर उधर नहीं किया, बिल्कुल ऐसा का ऐसा है। समझ में आ गई बात। देखो ना इसके अंदर भी देखो ना, एटॉमिक स्ट्रक्चर में fundamental particles, atomic model, their limitation, dual nature, de Broglie concept, uncertainty principle, modern concept of atomic structure, quantum number, Aufbau, Pauli, N plus L rule, electronic configuration, ठीक है ना। ये है जो इसके अंदर जो ये वाला पार्ट है, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये है मोल कॉन्सेप्ट का पार्ट, ये हमारा पढ़ना बाकी है। मोल कॉन्सेप्ट हमें भी पढ़ना बाकी है, ठीक है ना। इसको हम फिजिकल केमिस्ट्री में डाल रखा है मैंने, मैं वहीं पे इसको हमेशा पढ़ाता हूँ, आप भी जानते हो। ये मोल कॉन्सेप्ट का टॉपिक रहेगा वहां पर, समझ गए। केमिकल बॉन्डिंग, रासायनिक बंध की बात करूँ तो इसमें आयनिक, कोवलेंट, कोऑर्डिनेट, इन सब की प्रॉपर्टी वगैरह की बात करेंगे। पोलराइजेशन क्या होता है, हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, ज्योमेट्री क्या होती है, direction property of bond, Fajans rule और रेजोनेंस की प्रॉपर्टी क्या है, ये सब हमने कवर कर लिया अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इसमें भी कोई इतना ज़्यादा चेंजेस नहीं किया है, वैसा का वैसा है। और पीरियोडिक टेबल में आप जानते हो, आईपी पढ़ते हो, ई ए पढ़ते हो, ई एन पढ़ते हो, वो सब कुछ इसके अंदर है।
ये भी हमने कवर कर दिया। तो ये हमारा कवर हो चुका है। इसके अंदर मोल कॉन्सेप्ट वाला बात, तो यहाँ से एक चैप्टर ये हमारा बाकी है। नेक्स्ट, फिर इक्विलिब्रियम की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इक्विलिब्रियम भी हमने बहुत अच्छे से पूरा कवर कर लिया है, बहुत अच्छे से मैंने आपको इक्विलिब्रियम पढ़ा दिया है। मास एक्शन की बात कर रहा है, द्रव्यमान प्रतिक्रिया नियम की बात कर रहा है, ठीक है ना। टाइप ऑफ अपने इक्विलिब्रियम में जो रिएक्शंस होती है उनके टाइप की बात कर रखी है अपन ने, ठीक है। आयनिक इक्विलिब्रियम देखो हमने पूरा कर रखा है, आराम से कर सकते हो आप। Acid base concept, pH, buffer, ये सब कुछ सब कुछ हमने बहुत अच्छे से, सॉल्वेटरी प्रोडक्ट केएसपी की हमने बात कर रखी है। तो ये सारी चीज़ें हमने बहुत अच्छे से डिफाइन भी कर रखी है, अच्छे से पढ़ भी रखी है। तो ये भी वैसा का वैसा है, इसमें भी कोई बदलाव नहीं आया है। समझ में आ गई बात, यहाँ तक क्लियर हो गया है। ये भी आपको ऐसा का ऐसा पढ़, ये भी चैप्टर पूरा हो चुका है। अभी केवल एक ही चैप्टर बाकी है, ऊपर का मोल कॉन्सेप्ट कब हो जाएगा कब नहीं हो जाएगा अभी मैं आपको सब जानकारी दे दूंगा। अगला है रेडॉक्स रिएक्शन। रेडॉक्स वाला पार्ट ये भी चैप्टर हमने पढ़ लिया, कंप्लीट कर लिया है। Concept of redox reaction, oxidation number, balancing redox reaction, ये सब हमने संतुलित अभिक्रियाएं वगैरह सब पढ़ लिया है, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री डिटेल में बात कर चुके हैं, डिटेल में हम इसको पढ़ चुके हैं। आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर, जीओसी के नाम से ये मैंने आपको पढ़ा रखा है। हाइड्रोकार्बन भी हमने डिटेल से पढ़ रखा है। तो ये जो पार्ट है यहाँ पर ये ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का है, है ना। पहले ट्वेल्थ में कई टॉपिक थे जिनको हटा के अब ग्रेजुएशन में ऐड कर दिया गया। आपको पढ़ना सारा वही है, है ना, क्योंकि वही सब कुछ है, कुछ एक्स्ट्रा नहीं है। हमने तो वैसे भी सारा स्टैंडर्ड लेवल का ही पढ़ रखा है, सारा ग्रेजुएशन लेवल का ही पढ़ रखा है, ठीक है जी, क्लियर है। तो ये आपका रहेगा ट्वेल्थ का, तो जीओसी के नाम पे ये भी कंप्लीट है। तो इस पूरे ट्वेल्थ वाले पार्ट में केवल एक ही टॉपिक बाकी है, मॉल कॉन्सेप्ट, जिसको मैं आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से पहले पढ़ा दूंगा, ठीक है। तो आई होप ट्वेल्थ का पूरा सिलेबस मैंने आपको करवा दिया है, उसमें केवल एक मोल कॉन्सेप्ट बाकी है जो उसको मैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में करवाऊंगा, ठीक है, उसको पहले पढ़ लेंगे। तो मेरी तरफ से ट्वेल्थ पूरी कंप्लीट है जी। चलिए नेक्स्ट, अब देखो इन्होंने किया क्या है। अब ग्रेजुएशन वाले पार्ट की बात करें, देखो ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड की बात कर रहे हैं, ट्वेल्थ के टॉपिक को इसके अंदर ऐड कर दिया। आप अगर सिलेबस आराम से देखना, आप ज़्यादा टेंशन मत क्या करो, पैनिक मत हो जाए करो। आप आप पहले चीज़ों को आराम से पढ़ा करो, समझा करो। कुछ बच्चे होते हैं जो मुझे जो मैसेज कर रहे हैं, कुछ बड़े भाई हैं, कुछ अध्यापक गण हैं, है ना। देखो आप चीज़ों को पहले पढ़ा करो, उनको समझा करो, इतना ज़्यादा पैनिक होने की जरूरत नहीं होती है। ये हटा दिया वो और कुछ नहीं हटाया है, बस ऊपर का उठा के नीचे डाल दिया और कुछ नहीं किया, ठीक है। चलिए कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ये हमारा बाकी है, ये दूसरा पार्ट चैप्टर नंबर दो, पहला था मोल कॉन्सेप्ट, दूसरा ये हमारा बाकी है। इसके अंदर लिगेंड्स की बात कर लेंगे, टाइप टाइप वर्नर थ्योरी की, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर की बात करेंगे, आइसोमेरिज्म, शेप, कलर, कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की बात करेंगे, मेटल कार्बन कंपाउंड की बात करने वाले, उनकी बॉन्डिंग प्रॉपर्टी की बात करने वाले। तो ये बहुत अच्छा चैप्टर है, ये चैप्टर भी हमारा बाकी, ये हमें अभी अपने नहीं पढ़ा, ठीक है ना।
चलिए आगे बात करें तो ये टॉपिक मैंने आपको पढ़ा दिया है, लेकिन इस टॉपिक को मैंने आपको पढ़ाया है एटॉमिक स्ट्रक्चर के स्टार्टिंग में ही पढ़ा दिया था, क्योंकि वहाँ मुझे ऐड करना है तो मैंने वहाँ ऐड कर दिया है। तो ध्यान रखना, सिंपल देखो, इन डायटोमिक मॉलिक्यूल के लिए valence shell electron pair repulsion theory की बात करें, ठीक है। चलिए क्रिस्टल सीएफटी थ्योरी को हम आराम से कोऑर्डिनेट कंपाउंड में कवर कर लेंगे, इसमें भी है सीएफटी, इसके अंदर कवर कर लेंगे, ठीक है जी। थोड़ा सा ध्यान रखना, ये भी हमारा, ये चैप्टर हमारा हो चुका है, ये हमारा बाकी है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बाकी है। स्टेट ऑफ मैटर, इसको देखो मैंने तीन अलग अलग टाइप से पढ़ाया। पहला कौन सा पढ़ा है मैंने, पढ़ाया है इसके अंदर सॉलिड स्टेट। ये देखो सॉलिड स्टेट पूरा यूट्यूब पे पाँच घंटे का वीडियो है, आप आराम से पढ़ सकते हो। जितना इसके अंदर है आप उतना इसके अंदर पढ़ना, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा इसके अंदर ऐड मत करना। क्रिस्टल स्ट्रक्चर है, सीधा सीधा पढ़ लेना, और क्लासिफिकेशन ऑफ सॉलिड्स, तो आपका बस वही पार्ट आपको, ठीक है ना। उसके बाद में मैंने आपको इसके अंदर गैस लो सारे पढ़ा दिए, लिक्विड स्टेट ये आपको भी पढ़ा दिया गया है, ठीक है। ये पूरा चैप्टर कंप्लीट है, स्टेट ऑफ मैटर पूरा कंप्लीट क्लियर हो गया। तो अभी ग्रेजुएशन लेवल में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ना बाकी। नेक्स्ट, इसके अंदर देखो भाई जीरो ग्रुप पढ़ना बाकी है, इसको पढ़ना बाकी है तीन नंबर, ठीक है। ये मैंने एस और पी ब्लॉक आपको पढ़ा दिया, बहुत अच्छे तरीके से समझा भी दिया, काफी इसके वीडियो भी बना के दे दिए, पढ़ लिया हमने। डी ब्लॉक हमने पढ़ लिया, हमने एफ ब्लॉक पढ़ लिया, वो सब कुछ है। ये टॉपिक मेटल्स और मेटलर्जी, देखो ये ट्वेल्थ में था, ट्वेल्थ में उठा के ग्रेजुएशन में डाल दिया और कुछ नहीं किया। इसको पढ़ना बाकी है। तीन के बाद चौथा टॉपिक पढ़ना बाकी है, non metal in their compounds. वैसे मैंने इसको पी ब्लॉक में पढ़ा रखा है, लेकिन मैं इसको फिर से एक बार एक्सप्लेन कर दूंगा। नॉन मेटल वाले टॉपिक को मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन करूंगा, इसको मैं पाँच नंबर बोल देता हूँ, समझ में आ गई बात। इसके सारे कंपाउंड्स में अलग से ले लूँ, ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं है, हाँ डेढ़ घंटे की क्लास है, डेढ़ घंटे की क्लास में ये पूरा हो जाएगा, ठीक है जी। तो ये हो गया आपके टोटल पांच चैप्टर अब तक जो बाकी है। नॉन मेटल्स वगैरह हो गए। चलिए अब बात कर रहे हैं केमिकल काइनेटिक्स की। ये मैंने पूरा पढ़ा दिया है, पूरी थ्योरी मैंने आपको कंप्लीट पढ़ा दिया, पूरा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। चलिए सॉल्यूशन मैंने आपको पढ़ा दिया, विलियन पढ़ा दिया, osmotic pressure, lowering of vapour pressure, depressing depression depression of freezing point, elevation of boiling point, determination of molecular weight and solution, ये सब मैंने आपको पढ़ा दिया है, ठीक है जी। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री बाकी है, छह छठा चैप्टर, तो ये छठा चैप्टर अपने बाकी रहेगा, ठीक है। सरफेस भी हमारी बाकी है अभी, एक डेढ़ घंटे का टॉपिक है, सात चैप्टर, ठीक है। तो ये भी हमारा बाकी है जो इसके अंदर ऐड किया है ना। देखो सब कुछ वही है जो ट्वेल्थ का था ना, ट्वेल्थ वाला टॉपिक इसके अंदर घुसा दिया। तो ये सात चैप्टर ये हो गए। रिएक्शन मैकेनिज्म मैंने आपको कंप्लीट पढ़ा दी, ये मैंने टॉपिक आपको कंप्लीट पढ़ा दिया भाई, कंप्लीट। एक बार मैं आपको ग्रुप में भी डाल दूंगा कि मैंने क्या क्या पढ़ा दिया, तो रिएक्शन मैकेनिज्म मैंने आपको कंप्लीट पढ़ा दिया।
हाँ भाई, स्पेक्ट्रोस्कोपी बाकी है, स्पेक्ट्रोस्कोपी बाकी है, चैप्टर नंबर आठ ये वाला बाकी है आपका, ये स्पेक्ट्रोस्कोपी। बायो इनऑर्गेनिक ये भी बाकी है, ठीक है, नौ। बायोमोलिक्यूल हमने पढ़ लिया है, पॉलीमर हमने पढ़ लिया है, ठीक है, और केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ एक घंटे का टॉपिक है और एक ही टॉपिक बाकी। तो ग्रेजुएशन लेवल में एक्चुअल में क्या था, जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में तो उठा के यहाँ रख दिया, तो ज़्यादा वेटेज ग्रेजुएशन लेवल का बढ़ा दिया इन लोगों और कुछ नहीं किया है। तो जो भी आपके ये मेनली देखो नौ चैप्टर बाकी हैं, नौ चैप्टर, उसमें से चार चैप्टर बड़े हैं और पांच चैप्टर छोटे। तो आने वाले बीस से तीस क्लासों में ये पूरा सिलेबस मैं आपके आराम से करवा दूंगा। ज़्यादा आप तीस चालीस क्लास मान लो, इसमें मैं आराम से कंप्लीट कर दूँगा, ठीक है। चलिए, और आपके एग्जाम से पहले इसका रिवीजन भी हो जाएगा, आपकी सिक्वेशन चीज़ भी हो जाएगी, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है जी। क्लियर हो गया यहाँ तक। चलिए भाई, तो मैंने आपको टॉपिक पढ़ा बता दिए, जो जो हमारे बाकी हैं वो मैंने आपको बता दिए, और जो जो मैंने पढ़ा दिए अधिकतर मैंने आपको पढ़ा दिए। जो भी ये आठ नौ चैप्टर बाकी चल रहे हैं वो ज़्यादा बड़े चैप्टर नहीं है। इसमें सबसे बड़ा चैप्टर बाकी है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, और कोई इसमें बड़ा चैप्टर बाकी नहीं, बाकी सब छोटे छोटे चैप्टर हैं, आराम से करवा दूंगा मैं। आने वाले तीस या चालीस घंटे में ये कंप्लीट कोर्स आपका हो जाए, ठीक है। तो आप ये मान के चलो आपका सेवेंटी परसेंट सिलेबस हो चुका है, सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट मैंने आपको पढ़ा दिया है, ट्वेंटी फाइव परसेंट बाकी। समझ में आ गई बात? तो आई होप यहाँ तक आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। तो नेक्स्ट जब हम मिलेंगे तो नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे। आ, आ, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा और बहुत अच्छे से पढ़ाई कीजिए, डरने की जरूरत नहीं है। मैं फिर आपको बोल रहा हूँ, ट्वेल्थ के टॉपिक्स को उठा के बस ग्रेजुएशन में ऐड किया, केवल दो चैप्टर हटे। थर्मोडायनेमिक्स मैंने आपको पढ़ा दी थी, अब उसमें हमारा टाइम लग गया, अब वो चैप्टर ही हट गया, थर्मो एनवायरमेंटल केमिस्ट्री भी हट गई। तो दो चैप्टर केवल आपको वहाँ से हटाए गए, आप उन दो चैप्टर को मत पढ़ना, थर्मोडायनेमिक्स मत पढ़ना, वो वैसे मैंने पढ़ा दी थी क्योंकि पहला सिलेबस में था तो पढ़ा दी थी, ठीक है जी। ओके, समझ में आ गई बात यहाँ तक। चलिए ऑल द बेस्ट।
मैं engineer Deepak Sharma Gs Planet के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपके बार बार आ रहा था कि सर सेकंड ग्रेड के सिलेबस में क्या जो है जुड़ा है, क्या हटा है, क्या हमें करना है, क्या पढ़ना है, तो देखिए घबराने की जरूरत नहीं है। आपका सिलेबस बड़ा नहीं है, आपका सिलेबस उल्टी डिक्रीज किया गया है, घटाया गया है। हाँ जी, और घटाया गया है लेकिन कुछ जो चैप्टर नहीं हटाने चाहिए थे वो हटा दिए। पहले तो मैं उन चैप्टरों के ही नाम लिख के दे देता हूं आपको, जो चैप्टर आपके सिलेबस में से हटाए गए हैं, पहले अपन उन्हीं की चर्चा कर लेते हैं। तो घबराने की जरूरत नहीं है बिल्कुल, पूरी बातों को ध्यान से सुनिएगा तो आपको जो है ये आइडिया लग जाएगा कि क्या करना है और क्या नहीं करना। ठीक है, जो रिमूविंग चैप्टर है।
रिमूविंग चैप्टर, कौन कौन से चैप्टरों को हटाया गया है? तो हटाया गया है पहला चैप्टर आपके देखो जो एसएचएम वाला था, simple harmonic motion oscillatory motion के नाम से जो आपके सिलेबस में था ऑसिलेटरी मोशन, ठीक है, इस चैप्टर को हटाया गया है। लेकिन ध्यान रखना जो ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड है उस ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड के हिसाब से इसमें से आपको ऑसिलेशन भी पूरा नहीं दिया। ऑसिलेशन यानी कि जो दोलन है वो दोलन भी पूरे नहीं दिए, उसमें से केवल दो दोलनों के बारे में आपको पढ़ना है, वो है फोर्स्ड ऑसिलेशन और एक है आपका डैम्ड ऑसिलेशन, ठीक है। ये दो ऑसिलेशन के पार्ट यहां पर इस चैप्टर में से डाले गए, किसमें से? एसएचएम में से डाला गया है, ठीक है। तो अपन को कहने का मतलब है दोलन कोई बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, ऑसिलेशन इससे कोई न्यूमेरिकल पोर्शन नहीं बनता, थ्योरेटिकल क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। तो वहां पर आपको ऑसिलेशन पूरा ही पढ़ लेना है, क्योंकि इसके अलावा दो और होते हैं फ्री ऑसिलेशन, है ना, और उसके बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये कोई बहुत बड़ा टॉपिक ही नहीं है। एसएचएम बाकी का पूरा हटा दिया गया ऑसिलेटरी मोशन। दूसरा चैप्टर आपका ट्वेल्थ पोर्शन में से जो सेमीकंडक्टर था, इस सेमीकंडक्टर वाले चैप्टर को भी रिमूव किया गया है, इसको भी हटाया गया है। तीसरा जो आपको हटाया गया है वो चैप्टर आपका जो है, जो सरफेस टेंशन है, सरफेस टेंशन फ्लूइड मैकेनिक्स में से पृष्ठ तनाव, पृष्ठ तनाव वाला चैप्टर भी आपका हटा दिया गया है, ठीक है, इसको भी आपके रिमूव किया गया है। और ये दोनों जगह से रिमूव हो गया, ये आपके केमिस्ट्री में भी हटा दिया और इसमें भी हटा दिया। लेकिन अंतर क्या है कि देखिए, मैं एक ही बात कहना चाहूंगा, जैसे Gs Planet के बच्चों को पता है कि मैं सेमीकंडक्टर पढ़ा चुका, आपके एसएचएम पढ़ा चुका, सरफेस टेंशन पढ़ा चुका, और एक जो है वेव वाला चैप्टर जो है तरंग वाला, मैं तरंग प्रकाश की, की बात नहीं कर रहा, मैं केवल तरंग वाले चैप्टर की बात कर रहा हूं। तो ये तरंग वाला जो चैप्टर है ये भी हटा दिया गया है आपका, ठीक है। अब ये चैप्टर हमने पढ़ लिए है ना, आपको पता होगा आपके ग्रेड के सिलेबस में जो है ये सब चीजें पढ़ा दी गई थी और ये हट गई है, तो उसका भी पैनिक होने की जरूरत नहीं है, इस बात को ध्यान से सुने। जो चैप्टर आपके हट गए ना, ये ये चैप्टर आपके लैब असिस्टेंट में है, किसमें है? लैब असिस्टेंट के सिलेबस में है ये चैप्टर। और जब लैब असिस्टेंट के सिलेबस में है, और मैं ये बात भी कंफर्म कह सकता हूं क्योंकि ऑफलाइन और ऑनलाइन में जब क्लासेस ले रहा हूं तो ऑफलाइन में जब बच्चों से मुलाकात होती है तो उनका कहना होता है कि सर हम ग्रेड के साथ साथ लैब असिस्टेंट की भी तैयारी कर रहे हैं। तो 90% क्या 99% स्टूडेंट जो है ग्रेड के साथ लैब का भी पेपर देने वाले हैं।
ठीक है। तो जिन स्टूडेंट्स ने SHM, semiconductor, surface tension, wave ये चैप्टर पढ़ लिए हैं तो बिल्कुल उस चीज से आपको पैनिक नहीं होना। क्यों नहीं होना? क्योंकि ये मेहनत आपकी बेकार नहीं जाएगी। ये मेहनत आपकी कहां काम आ जाएगी? लैब असिस्टेंट के पेपर में काम आ जाएगी। तो जिन स्टूडेंटों ने इन चैप्टरों का रिवीजन कर लिया है, पढ़ लिए हैं अच्छे से, उनको इन चैप्टरों को दोबारा से पढ़ना है, क्योंकि ग्रेड का अभी तो एग्जाम लेट होना, लेकिन लैब असिस्टेंट का अगले ही महीने में एग्जाम होना है 28 और 29 जून को। तो उस स्थिति पर यह चैप्टर आपके वहां काम आ जाएंगे। तो इतना पैनिक होने की जरूरत है ही नहीं कि सर हमारी तो मेहनत बेकार गई। अरे आप लोगों की कोई मेहनत बेकार नहीं गई है, ठीक है जी। अब आते हैं अपने बाकी के जो है आ, क्या सिलेबस है उस पर आ जाते हैं। तो उसमें देखिएगा, एक एक चैप्टर की मैं बात बता देता हूं आपको, ठीक है। सबसे पहले फिजिकल वर्ल्ड और मेजरमेंट, ठीक है। यूनिट डायमेंशन वाला चैप्टर बिल्कुल एज इट इज है, पहले भी ये चैप्टर ऐसे ही था, विमा एवं मापन वाला जो पहला चैप्टर है हमारा विमा मापन का, थोड़ा हिंदी में भी कर देता हूं क्योंकि हिंदी वाले स्टूडेंट ये कहते हैं कि सर सिलेबस हिंदी में नहीं मिलता हमें, ठीक है। तो विमा मापन वाला चैप्टर आपका एज इट इज है, पूरा आपको वैसे के वैसे ही पढ़ना है जैसे पहले था, इसमें कोई फेरबदल नहीं है। इसके बाद आपका वेक्टर वाला स्टार्टिंग के जो चैप्टर है उनमें कोई फेरबदल नहीं हुआ सिलेबस में, वो पहले भी ऐसे ही थे अब भी ऐसे ही हैं। तो इसमें आपके पूरा कंप्लीट वेक्टर पहले ऐसे ही था, अब भी वो की वही है, वही आपके unit vector, vector addition, multiplication, है ना, वो सब कुछ ऐसे ही है। काइनेमेटिक्स में बात करें तो काइनेमेटिक्स में से देखिए आपको केवल वन डायमेंशन मोशन, केवल वन डायमेंशन मोशन पढ़नी है। टू डायमेंशन मोशन जो है आपकी, है ना, द्विविमीय गति जो है, और जिस द्विविमीय गति में आपकी प्रक्षेप्य गति आ जाती है एक तो, ठीक है, और एक आ जाती है वृत्तीय गति, सर्कुलर मोशन, ठीक है। तो ये दोनों आपकी रिमूविंग हो गई है। काइनेमेटिक्स में से केवल उन्होंने वन डी को रखा है, एक विमीय गति को रखा है, द्विविमीय गति को हटा दिया गया है, प्रक्षेप गति और वृत्तीय गति को हटा दिया गया है। अब देखिए Gs Planet के स्टूडेंट्स को मैं ये चैप्टर पढ़ा चुका, पुराने सिलेबस में था आपके टू डी, प्रक्षेप गति वृत्तीय गति दोनों में पढ़ा चुका। ये चैप्टर आपको छोड़ देना है क्योंकि ये चैप्टर आपके लैब असिस्टेंट में भी नहीं है। अगर आप इसके साथ लैब असिस्टेंट का पेपर दे रहे हो ग्रेड के साथ, तो वो चैप्टर आपके ये टू डी वाला जो प्रोजेक्टाइल मोशन और सर्कुलर मोशन है, इस प्रोजेक्टाइल मोशन और सर्कुलर मोशन को आपको छोड़ देना है, इसको नहीं पढ़ना, ठीक है जी। तो काइनेमेटिक्स में से केवल वन डायमेंशन मोशन है, एक वी में गति रही है, टू डायमेंशन पूरी हटा दी गई है, ना तो प्रोजेक्टाइल मोशन का कोई पार्ट है ना सर्कुलर मोशन का कोई पार्ट है, ठीक है। बात आती है फिर एनएलएम पर, लॉज ऑफ मोशन पर, यानी गति के नियम पर। तो गति के नियम में पहले भी यही थे टॉपिक, अब भी यही है, कोई फेरबदल नहीं है, किसी भी प्रकार का कोई फेरबदल नहीं है। वही laws of motion, impulse, momentum, conservation of momentum, ये टॉपिक पहले भी थे अब भी है। इसी के साथ जो है फिर next chapter work energy power.
तो वर्क एनर्जी पावर भी बिल्कुल आपका एज इट इज है, पहले भी यही था अब भी यही है। देखो हुआ क्या कि सिलेबस जब इन्होंने चेंज किया तो जो स्टार्टिंग के चैप्टर है, जो इलेवेंथ क्लास के चैप्टर है, उनमें तो इन्होंने फेरबदल किया ही नहीं है। इनका फेरबदल चालू हुआ था इलेवेंथ के लास्ट चैप्टरों से, उससे पहले तो इन्होंने कुछ चेंज किया ही नहीं, वो तो एज इट इज ही चेप दिया है ना। तो कोई बात नहीं है, ये आपका चैप्टर बिल्कुल एज इट इज है, पहले भी ऐसे ही था अब भी ऐसे ही, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Rotational motion, rigid body, rigid body वाला जो चैप्टर है वो भी ऐसे कैसे ही है। यही टॉपिक्स आपके पुराने सिलेबस में मेंशन है और यही टॉपिक अब मेंशन है आपके, तो इसमें कोई फेरबदल नहीं है आपका, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट जो आता है आपका फ्रिक्शन, ठीक है। देखिए फ्रिक्शन में जब बात करें तो फ्रिक्शन में भी आपके सारा कुछ वैसे के वैसे है, केवल केवल इसमें एक टॉपिक यहां आया है। पहले यहां लुब्रिकेशन हुआ था, है ना। देखो ओरिजिन ऑफ फ्रिक्शन और टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन ये पहले भी थे, घर्षण और घर्षण का कारण, घर्षण के प्रकार ये पहले भी थे। यहां पर पहले जो था टॉपिक वो था आपका कौन सा, वो टॉपिक था आपका लुब्रिकेशन वाला। तो लुब्रिकेशन इन्होंने हटा दिया, उसकी जगह एक टॉपिक ऐड किया, वो है क्वांटिफाइंग फ्रिक्शनल फोर्स, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि फ्रिक्शन आपको पूरा ही पढ़ना है, कोई उसमें हटाने करने वाली बात नहीं है, क्योंकि देखो सिलेबस में दो टॉपिक लिख दिए जाते हैं, चैप्टर के आगे दो टॉपिक लिख देंगे, और कई बार हम पेपरों में देखते हैं कि उन दो टॉपिक के अलावा भी क्वेश्चन आ जाते हैं। तो मेरा तो आपसे यही कहना है कि जहां जरूरी होगा वहां मैं बताऊंगा कि आपको यहां पर यही टॉपिक पढ़ने, ठीक है। बाकी की जैसे फ्रिक्शन है तो फ्रिक्शन आपको पूरा ही पढ़ना है, घर्षण आपको पूरा ही पढ़ना है, इसमें कोई टॉपिक आपको नहीं छोड़ना, ठीक है। फिर बात आती है अपने ग्रेविटेशन की, तो ग्रेविटेशन एज इट इज है, इसमें कोई फेरबदल नहीं है, सारे टॉपिक पहले वाले ही हैं, ठीक है। गुरुत्वाकर्षण वाले में से सारे टॉपिक वही हैं जो पहले थे, इसमें ना कुछ ऐड हुआ ना हटाया गया, ठीक है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर है, जिसमें आपके हुक्स लॉ के बारे में, Young modulus, bulk modulus, modulus, rigidity, application of elastic behaviour. बस एक टॉपिक इसमें ऐड हुआ है जो ये है, ठीक है। ये जो टॉपिक है ये ऐड हुआ है, तो ये एक टॉपिक अपन एक्स्ट्रा पढ़ लेंगे, बाकी का मैं पूरा पढ़ा चुका हूं, है ना, बाकी का पूरा पढ़ा चुके हैं, केवल एक टॉपिक जो इसमें है वो ये पढ़ लेंगे। तो अब तक हमारे पास दो टॉपिक आए हैं, एक ये और एक ये टॉपिक, ये दोनों टॉपिक के बारे में हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो वो कभी भी कर लिया जाएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। फिर आते हैं अपन फ्लूइड डायनेमिक्स में।
फ्लूइड डायनेमिक्स में क्या है कि बाकी सब कुछ वो की वही है, बस यहां से सरफेस टेंशन को हटाया गया है, जो एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है, है ना, जो एक बहुत अच्छा टॉपिक है। देखो केवल और केवल ये हुआ कि जिन चैप्टरों में आपको मजा आता है पढ़ने में, है ना, और जिनके क्वेश्चंस आपके सही होते वो चैप्टर हट गए। सेमीकंडक्टर एक बहुत बढ़िया चैप्टर है, एसएचएम आपका एक बहुत बढ़िया चैप्टर है, सरफेस टेंशन यानी कि पृष्ठ तनाव एक बहुत बढ़िया चैप्टर है आपका। तो जिन चैप्टरों में स्कोरिंग होती है, जो समझ में भी आते हैं, जो अच्छे हैं, वो चैप्टरों को थोड़ा सा हटा दिया। बस इस चीज का थोड़ा सा मलाल है, थोड़ा सा। और मुझे भी उन्हीं चैप्टर को मैं बहुत ज्यादा मजा आता है, मजा तो सारे चैप्टर में आते, पूरी फिजिक्स में आता है, लेकिन उन चैप्टर में कुछ अच्छा ही मजा आता है। तो वो चैप्टर हट गए तो थोड़ा सा मलाल मेरे दिल में भी है कि जो अच्छे चैप्टर थे जिन पर स्टूडेंट अच्छी पकड़ बना सकता है एग्जाम में, वो semiconductor, SHM, wave, surface tension, ये टॉपिक थोड़े इनको नहीं हटाने चाहिए थे। बस इतना सा है, बाकी पैनिक होने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है। तो ये सरफेस टेंशन आपको नहीं पढ़नी अब, क्योंकि ये सरफेस टेंशन अब हटा दी गई है, तो एक आपको ये छोड़ देना है, ठीक है जी। बाकी फ्लूइड मैकेनिक्स आपकी पूरी है, एज इट इज है, पहले भी यही थी, अब भी यही है, ठीक है, कोई अंतर नहीं है। इसके बाद इन्होंने सीधा सीधा इलेवेंथ के पोर्शन से गए हैं ट्वेल्थ के पोर्शन पर। देख लीजिए, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं, ये सीधे जो पोर्शन पे गए वो गए ट्वेल्थ के, फ्लूइड डायनेमिक्स से सीधे गए यहां पर। तो यहां पर इन्होंने इलेवेंथ क्लास के जो चैप्टर छोड़े वो एसएचएम गया, सरल आवर्त गति, ऑसिलेटरी मोशन, है ना, यानी दोलनी गति जिस चैप्टर का नाम है, ये चैप्टर गया। इसमें से केवल ऑसिलेशन, डैम्ड ऑसिलेशन और फोर्स्ड ऑसिलेशन, ये दो रखे, बाकी की पूरा चैप्टर हटाया है। इसके बाद वेव वाला, तरंग वाला जिसमें डॉपलर प्रभाव वगैरह होते हैं आपके, है ना, वो चैप्टर पूरा हटा दिया गया। इसके बाद हीट वाला जो चैप्टर होता है, हीट ट्रांसफर का, ये आपका रिमूव किया गया। इसके बाद केटीजी आपकी रिमूव की गई, गैसों का अणुगति सिद्धांत, हिंदी में बता देता हूं, गैसों का अणुगति सिद्धांत, हीट ट्रांसफर यानी कि ऊष्मा का स्थानांतरण वाला जो चैप्टर था वो हटाया है, तरंग वाला चैप्टर और एसएचएम, मतलब स्टार्टिंग के 10 चैप्टर इन्होंने ऐसे के ऐसे ही रख दिए ग्यारहवीं के, इलेवेंथ क्लास के, और लास्ट के जो 4-5 चैप्टर है वो हटा दिए, वो ये हटाए हैं। तो इलेवेंथ पोर्शन में से आपको एक तो एसएचएम नहीं पढ़ना, एक वेव नहीं पढ़ना, हीट ट्रांसफर केटीजी नहीं पढ़नी और सरफेस टेंशन नहीं पढ़ना, पृष्ठ तनाव नहीं पढ़ना।
ये नहीं पढ़ना साहब। लेकिन यदि लैब की आप तैयारी कर रहे हो ग्रेड के साथ में, तो बेटा वो फिर हीट ट्रांसफर छोड़ देना और केटीजी छोड़ देना। इसके अलावा ये तीनों, ये तीनों पढ़ने हैं आपको, क्योंकि ये दोनों तो फिजिक्स में है और सरफेस टेंशन वाला जो है पृष्ठ तनाव वाला ये केमिस्ट्री में है आपके। लैब असिस्टेंट के हिसाब से बता रहा हूं मैं, दोनों का एक साथ लेके चल रहा हूं क्योंकि मैं बात वही करूंगा, मुझे पता है 99% लैब असिस्टेंट के एग्जाम देने वाले हैं स्टूडेंट जो ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है जी। तो इसलिए अगर आप लैब की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो उस स्थिति पर ये तीनों टॉपिक आपको पढ़ लेने हैं। और Gs Planet के स्टूडेंट ये चैप्टर आपको पढ़ा भी चुके हैं और बहुत पहले पढ़ा चुके हैं और आपने शायद पढ़ भी लिए होंगे, तो उनको रिवाइज करना है आपको, तो कोई बड़ी बात नहीं है। बाकी ग्रेड के हिसाब से यदि आप केवल ग्रेड की ही तैयारी कर रहे हो तो फिर ये चैप्टर आपको इलेवंथ के छोड़ देने हैं और इसके साथ में टू डी छोड़ देना है। टू डी में प्रोजेक्टाइल और सर्कुलर दोनों छोड़ देने हैं, प्रक्षेप गति और वृत्तीय गति दोनों ही छोड़ देने हैं। बात क्लियर है? ये बात की है अपने इलेवंथ क्लास के चैप्टरों में, ठीक है। लैब की तैयारी कर रहे हो तो एस एच एम, वेव और सरफेस पढ़ लेना, ये तीनों छोड़ देना। और ग्रेड की करनी है केवल तो इन छहों को छोड़ देना। समझ में आ गई बात? चलिए अब हम बात करते हैं किसकी, अब हम बात करते हैं आपके ट्वेल्थ पोर्शन में। तो ट्वेल्थ पोर्शन में पहले दिया गया इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म। अब देखिए यहां तक सिलेबस बनाने वाला थक गया है ना, उसके बाद उसने क्या किया कि कौन चैप्टरों के आगे टॉपिक लिखेगा, तो उसने पूरे ही चैप्टर लिख दिए। वो भाई साहब थक गए थे, तो उन्होंने क्या किया, करंट इलेक्ट्रिसिटी जो एक बहुत बड़ा चैप्टर है उस चैप्टर का नाम लिख के छोड़ दिया। तो इसका मतलब ये तो है नहीं कि करंट इलेक्ट्रिसिटी में करंट करंट पढ़ लेना है, नहीं भाई साहब, आपको करंट इलेक्ट्रिसिटी पूरी पढ़नी है, ठीक है। मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट यानी कि धारा का जो चुंबक, चुंबकीय प्रभाव है, ये तो धारा विद्युत की हो गई, ये भी एक अलग चैप्टर है मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, ठीक है, पूरा अलग चैप्टर है। तो ये विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव ये भी पूरा पढ़ना है बेटा वो, ठीक है, ये चैप्टर भी अपन को पूरा पढ़ना है। उन्होंने कोई नहीं चैप्टर का नाम लिख के छोड़ दिया, लेकिन चैप्टर आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद आया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। क्या आया? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, यानी विद्युत चुंबकीय प्रेरण, जिसको आप ईएमआई के नाम से जानते हो, है ना। तो ये भी पूरा एक चैप्टर है, है ना। ये तीन चैप्टर हो गए आपके और तीनों ही बड़े चैप्टर हैं। ईएमआई जरूर थोड़ा छोटा चैप्टर है, बाकी के दोनों बड़े चैप्टर हैं और नाम लिख के छोड़ा है तो पूरा ही पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अभी ये चैप्टर जैसे आपका पढ़ाया नहीं है मैंने, तो ये चैप्टर पढ़ाएंगे और पूरे ही पढ़ाएंगे आपको। Current electricity, magnetic effect of current और इलेक्ट्रो, और ये करंट इलेक्ट्रिसिटी आपके लैब में भी काम में आएगी, ठीक है, लैब के असिस्टेंट के एग्जाम में भी काम में आएगी, ये तो है नहीं, लेकिन करंट इलेक्ट्रिसिटी वहां भी काम आ जाएगी आपकी। तो पूरी पढ़नी है आपको करंट, दिल खोल के करंट पढ़ना है ताकि बिजली के झटके पेपर वर्क में लगे, है ना। 440 का लगाएंगे पूरा का पूरा करंट पढ़ करके, तो ये ध्यान रखना। इसके बाद फिर बात है अपन रे ऑप्टिक्स पर। रे ऑप्टिक्स में पूरा एज इट इज है, पहले भी यही था, कोई चेंजेज नहीं है, वही laws of reflection, reflection, image formation, lens का है। इसके बाद टीआईआर पूर्ण आंतरिक परावर्तन है, प्रिज्म है, प्रकाश का प्रकीर्णन है, ठीक है, जो दृश्य के जो दोष होते हैं वो है, माइक्रोस्कोप, दूरदर्शी, टेलीस्कोप, ये सारा पूरा कुछ एज इट इज है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब ऑप्टिक्स अपनी दो होती है, ऑप्टिक्स अपने दो है, एक रे होती है और एक वेव, यानी किरण प्रकाश की और तरंग प्रकाश की। तो तरंग प्रकाश की भी आपकी डाली हुई है, यहां नहीं डाली, उन्होंने क्या किया, उसको डाल दिया ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड में, है ना। यहां भी उन्होंने ट्वेल्थ के बस ये ही चैप्टर डाले, पहला एक चैप्टर ये, एक ये और एक रे ऑप्टिक्स और एक ये, चार चैप्टर डाले, और फिर बाकी का जो पोर्शन है ट्वेल्थ का वो डाल दिया किसमें, ग्रेजुएशन वाले पार्ट में। वो मेरे थोड़े समझ से बाहर है। हाँ जी, वेव ऑप्टिक्स भी यहीं दे देते तो कोई बात नहीं, वो तो पढ़नी है, कहीं भी डाले सिलेबस से क्या फर्क पड़ रहा है। तो रे पूरी पढ़नी है और वेव में अभी मैं बताता हूं क्या क्या पढ़ना है आपको। चलिए तो अपन बात करते हैं कहां पर, अब ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड में। देखिए ये तो आपके बायो का है, इसके बाद ये आपका अभी बायो का ही चल रहा है, ये आपका केमिस्ट्री का आ गया, ठीक है। यहां से देखिए, यहां से फिर अपना आया मैकेनिक्स। यहां देखिए मैकेनिक्स, अब अपने ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड में जो फिजिक्स में पढ़ना है वो मैकेनिक्स में क्या क्या और दिया उन्होंने, कंजर्वेशन लॉ जो वर्क एनर्जी पावर में वहां भी लिखा हुआ था, यहां भी लिखा हुआ है, तो कंजर्वेशन लॉ संरक्षण नियम वो पढ़ लेंगे, वो वहां भी लिखे हुए थे अभी वर्क एनर्जी पावर वाले में। सेंटर ऑफ मास, ये पूरा चैप्टर आपको दिया ही रखा था रिजिड बॉडी वाला, है ना, तो वहां सेंटर ऑफ मास को हटा करके यहां डाल दिया, पता नहीं ग्रेजुएशन के हिसाब से क्यों डाला, जब चैप्टर पूरा मेंशन था अपना दृढ़पिंड गतिकी वाला, moment of inertia, angular momentum, इन सब की बात की गई थी, तो उसी के साथ में इसको ऐड करना था, ठीक है, लेकिन अलग कर दिया। ये देखिए मैकेनिक्स में एक टॉपिक यहां डाल दिया, इलास्टिक और इनइलास्टिक कॉलिजन। ये जो आता है वो कॉलिजन आपके वर्क एनर्जी पावर में था, है ना, कार्य ऊर्जा शक्ति में आता है टक्कर, तो टक्कर वाला यहां लिख दिया। ये ग्रेजुएशन का कुछ नहीं है इसमें, ये वही है इलेवेंथ वाला, है ना। और यह ये जो टॉपिक है डैम्ड एंड फोर्स्ड ऑसिलेशन, है ना, यानी कि प्रणोदित दोलन और अवमंदित दोलन, अवमंदित दोलन और प्रणोदित दोलन ये एसएचएम का है। तो एसएचएम तो डाली नहीं पूरी, केवल उसमें से दोलन के दो प्रकार लिख दिए, डैम्ड ऑसिलेशन और फोर्स्ड ऑसिलेशन, प्रणोदित दोलन और पोषित दोलन, ठीक है, ये यहां दे दिया गया। तो ये ग्रेजुएशन स्टैंडर्ड में कोई अलग नहीं है, ये आपके इलेवेंथ वाला पोर्शन है, घबराने की जरूरत नहीं है। कई स्टूडेंट घबरा जाएंगे, सर हम तो बायो के थे, हमने तो फिजिक्स पढ़ी नहीं ग्रेजुएशन में, तो अब ये टॉपिक कहां से? तो ग्रेजुएशन का नहीं है, ये इलेवेंथ का ही है, इलेवेंथ वाला ही पोर्शन है, दिक्कत में आने की जरूरत नहीं है, वही है, ठीक है। इसके बाद फिर आया देखो क्लासिकल इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, नाम चेंज कर दिया बस, ठीक है। ये आपका पूरा chapter Coulomb's law, electric field, potential, dipole, dielectric, Gauss theorem, application, Maxwell equation, तो ये सब कुछ आपका देखो, ये सब कुछ आपका स्थिर वैद्युतिकी में है। तो ये आपका ट्वेल्थ का पोर्शन है, ग्रेजुएशन का पार्ट नहीं है। इलेक्ट्रोस्टेट आपकी यहां पर दे दी गई, ठीक है। इसके बाद वेव ऑप्टिक्स आपको दी गई, तो वेव ऑप्टिक्स में Huygens principle, interference, double slit experiment, पूरा का पूरा वो है, है ना, पूरा का पूरा इसमें आपके डाला गया है। हाइगेन आ गया, इंटरफेरेंस आ गया, डिफ्रैक्शन आ गया, क्योंकि वेव ऑप्टिक्स में अपन जनरली इंटरफेरेंस के बारे में पढ़ते हैं, व्यतिकरण के बारे में, डिफ्रैक्शन यानी विवर्तन के बारे में पढ़ते हैं, फिर लास्ट में पोलराइजेशन के बारे में पढ़ते हैं, ध्रुवण के बारे में। तो यहां सारा कुछ है। हाइगेन प्रिंसिपल दिया है, इंटरफेरेंस यानी कि व्यतिकरण दे दिया, यहां डिफ्रैक्शन पूरा आ गया आपका, ठीक है। और इसके बाद आपके पोलराइजेशन भी आ गई, और साथ में यहां स्कैटरिंग ऑफ लाइट भी दे दिया आपको। स्कैटरिंग ऑफ लाइट जनरली अपन पढ़ते हैं रे ऑप्टिक्स में, लेकिन रे में टॉपिक नहीं डाल करके कहां डाल दिया, वेव में डाल दिया। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पढ़ना तो ही, नाम से थोड़ी मतलब है, हमें तो टॉपिक कवर करने हैं। तो ऑप्टिक्स आपकी पूरी एज इट इज है, उसमें कोई फेरबदल नहीं है, किसी भी प्रकार का कुछ नहीं है, पूरा आपको वैसे के वैसे ही पढ़ना है। इसके बाद आता है आपका थर्मल और स्टैटिकल फिजिक्स, जिसमें देखिए आपके थर्मोडायनेमिक्स आ गई, है ना, थर्मोडायनेमिक्स आ गई, उसमें कार्नोट इंजन वगैरह आ गया, इंटरनल एनर्जी आ गई। ये यहां तक इलेवेंथ वाला पोर्शन है। इसके बाद में आपके entropy, enthalpy, Gibbs free energy जो केमिस्ट्री में आती थी वो फिजिक्स में डाल दी गई है, ठीक है जी। ये सब कुछ आपका ग्रेजुएशन वाले पार्ट के हिसाब से डाल दिया गया थर्मो का, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक आपको पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। ये थर्मो जब मैंने पढ़ाई थी तो जो है नहीं पढ़ाया इनको, एंट्रोपी, एंथैल्पी, गिब्स एनर्जी, ये ने मैंने डिस्कस नहीं की है, तो ये डिस्कस कर दी जाएगी, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। थर्मो को थोड़ा सा बढ़ाया है, है ना। और ये एंट्रोपी एंथैल्पी आप केमिस्ट्री में पढ़ चुके होंगे थर्मो में, ठीक है। गिब्स की एनर्जी भी वहां पढ़ लेते हैं अपन, क्लियर है। तो इस तरीके से थर्मोडायनेमिक्स पूरी डाली गई है, है ना। और इसके बाद में आपके आती है क्वांटम मैकेनिक्स। देखिए इस क्वांटम मैकेनिक्स में यहां देखिए postulates of quantum mechanics, uncertainty principle यानी अनिश्चितता का सिद्धांत, श्रोडिंगर समीकरण, harmonic oscillator and its stationary condition, है ना, one dimension wells, barriers, linear vector space and operators, ये है। अब देखो ये पूरा ग्रेजुएशन वाला पार्ट है आपका, ठीक है। तो ये ग्रेजुएशन में आएगा, ये यहां से यहां से लेकर के ये आपका पूरा ग्रेजुएशन का पार्ट है यहां तक, ठीक है। इतना सा पार्ट आपके ग्रेजुएशन का है, बाकी का सिलेबस आपके इलेवन ट्वेल्थ वाला ही है, है ना। ग्रेजुएशन पार्ट को भी कम कर दिया गया, पहले ज्यादा था अब कम कर दिया, ठीक है जी। ये बात हो गई। इसके बाद में मॉडर्न फिजिक्स आई साहब। अब इन्होंने यहां सबसे बड़ी गलती की, यहां सबसे बड़ी गलती यह हुई है कि देखो मॉडर्न फिजिक्स में आपके तीन चैप्टर आते हैं। मॉडर्न फिजिक्स में यानी आधुनिक भौतिकी में आप तीन चैप्टर पढ़ते हो। एक पढ़ते हो एटॉमिक स्ट्रक्चर, एटॉमिक स्ट्रक्चर एक यानी कि परमाणु संरचना के बारे में, एक फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पढ़ते हो आप, ठीक है, प्रकाश विद्युत प्रभाव के बारे में, प्रकाश की कणीय प्रकृति जो होती है, ठीक है। और तीसरा आप जो पढ़ते हो वो न्यूक्लियई पढ़ते हो, नाभिक के बारे में। अब इन्होंने क्या किया मॉडर्न फिजिक्स में, देखो यहां लिख दिया न्यूक्लियर फिजिक्स और रेडियो एक्टिविटी। अब रेडियो एक्टिविटी तो लिखी हुई है तो पूरी रेडियो एक्टिविटी पढ़नी है, लेकिन इन्होंने यहां लिख दिया न्यूक्लियर फिजिक्स। तो कहने का मतलब यह है कि हमें न्यूक्लियर वाला चैप्टर पूरा पढ़ना है। ध्यान से सुन लो, सार क्या है, जितना मैं एनालाइज करके बता रहा हूं कि आपको न्यूक्लियर वाला पूरा चैप्टर पढ़ना है। एटॉमिक स्ट्रक्चर की बात करें तो इन्होंने एक वर्ड लिख के छोड़ दिया केवल यहां पर, स्ट्रक्चर ऑफ एटम, है ना। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर में आप जो छोटी मोटी चीजें हैं चार्ज के बारे में, इनके आ, इसके साइज के बारे में, इनके बारे में पढ़ोगे। बाकी की बोर्स मॉडल है ना, रदरफोर्ड मॉडल और आगे जो श्रोडिंगर वगैरह है वो नहीं पढ़ना, क्योंकि श्रोडिंगर आपके यहां डाल दिया ऊपर, है ना, तो यहां नहीं पढ़ना आपको, ग्रेजुएशन पार्ट में डाल दिया। तो यहां इस चैप्टर में से केवल सेलेक्टिव चीजें पढ़नी है आपको।
और वो कुछ नहीं पढ़ना, वो स्ट्रक्चर ऑफ एटम है। तो अगर न्यूक्लियस आप पढ़ते हो तो वो तो स्ट्रक्चर ऑफ एटम तो ऑलरेडी अपने आप ही हो जाता है। नाभिक की जब बात की जाती है, पूरा नाभिक पढ़ोगे तो उसके साथ जो स्ट्रक्चर ऑफ एटम है वो तो पढ़ने में आई जाएगी ऑटोमेटिक। और ये मैंने जब पढ़ाया है न्यूक्लियस वाला, तब पूरा इसकी बात की गई है, किस प्रकार से प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन क्या मास होते हैं, क्या एएमयू में क्या होता है, उसमें क्या होता है, ये नॉर्मल बातें जो हैं वो सब पढ़ा दी गई है। तो इस एटॉमिक स्ट्रक्चर में आपको बोर मॉडल, रदरफोर्ड मॉडल ये नहीं पढ़ना, ठीक है। अब बात आती है next wave property of matter की और पार्टिकल फिजिक्स। देखो यहां थोड़ी सी गड़बड़ की गई, यहां गड़बड़ ये की गई कि न्यूक्लियस आ गया, इस एक वर्ड से आपका एटॉमिक स्ट्रक्चर आया, लेकिन एटॉमिक स्ट्रक्चर डिटेल में नहीं जाना आपको, बोर मॉडल नहीं पढ़ना। ये वाला जो है वेव प्रॉपर्टी ऑफ मैटर और पार्टिकल फिजिक्स, ये आपके फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में आता है, ठीक है। वेव प्रॉपर्टी ऑफ मैटर जो है इसमें डी ब्रोगली पढ़ना है पूरा आपको, ध्यान से सुन लीजिए। ये जो टॉपिक है वेव प्रॉपर्टी ऑफ मैटर, पदार्थ का जो तरंग जो गुण है वो डी ब्रोगली, कहने का मतलब डी ब्रोगली थ्योरम पूरी पढ़नी है आपको, है ना। और पार्टिकल फिजिक्स का मतलब आ गया क्वांटम सिद्धांत। आइंस्टीन का जो क्वांटम सिद्धांत था, E बराबर एच न्यू वाला, E, वो E equal to M C square वाला, ठीक है, ये आपको पढ़ना है। क्वांटम और डी ब्रोगली दोनों पढ़ने हैं। और यहां पर देखिए ये रही स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, ये रही वो आइंस्टीन की सापेक्षता का सिद्धांत। तो आपको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं पढ़ना, ध्यान से सुन लेना। प्रकाश विद्युत प्रभाव नहीं पढ़ने, प्रकाश विद्युत प्रभाव के नियम नहीं पढ़ने, ठीक है। आपको केवल उस चैप्टर में से एक तो डी ब्रोगली थ्योरम पढ़नी है, जिसमें अल्फा बीटा, अल्फा पार्टिकल की, इलेक्ट्रॉन की, प्रोटॉन की, न्यूट्रॉन की, इनकी de Broglie, de Broglie theorem, de Broglie wavelength निकाल लेंगे। और दूसरा जो पढ़ना है वो आइंस्टीन का क्वांटम सिद्धांत और रिलेटिविटी थ्योरी पढ़नी है, ठीक है। इसके अलावा फोटो इलेक्ट्रिक में से आपको कोई चीज टच नहीं करनी, प्रकाश विद्युत प्रभाव और उसके नियम बिल्कुल भी टच नहीं करने हैं। अब उसके बाद अपने जो चैप्टर हटे हैं वो सी एस ई एम डब्ल्यू हटा दिया गया, कम्युनिकेशन सिस्टम और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। एक बार मैं अब जो रिमूविंग चैप्टर है उनको एक साथ लिख देता हूं ताकि आपको पता चल जाए कि भाई ये चैप्टर तो बिल्कुल ही नहीं पढ़ने हैं, ठीक है जी। देखिए इलेवेंथ पोर्शन में से आपको क्या नहीं पढ़ना, पहला तो टू डी नहीं पढ़ना, ठीक है। टू डी में प्रोजेक्टाइल और सर्कुलर यानी प्रक्षेप गति और वृत्तीय गति नहीं पढ़नी। दूसरा आपको एसएचएम नहीं पढ़ना, ठीक है। तीसरा आपको वेव वाला चैप्टर नहीं पढ़ना। चौथा आपको सरफेस टेंशन नहीं पढ़नी, पृष्ठ तनाव, भाई हिंदी में और लिख देता हूं, नहीं कई बच्चे तो यही कहेंगे सर इंग्लिश इंग्लिश में बताते थे। पृष्ठ तनाव नहीं पढ़ना भाई, तरंग वाला चैप्टर नहीं पढ़ना। दोलनी गति यानी कि ऑसिलेटरी मोशन या फिर सरल आवर्त गति ये नहीं पढ़नी आपको, ठीक है। इसके अलावा केटीजी गैसों का अणुगति सिद्धांत, बहुत चैप्टर हटाए गए हैं आपके, ठीक है। गैसों का अणुगति सिद्धांत नहीं पढ़ना, हीट ट्रांसफर नहीं पढ़ना, ऊर्जा का स्थानांतरण ये नहीं पढ़ना, ठीक है। इसके बाद अगर आते हैं ट्वेल्थ पोर्शन में, ये तो इलेवेंथ का हो गया, ट्वेल्थ पोर्शन में यदि बात करेंगे तो ट्वेल्थ पोर्शन में आपको क्या क्या नहीं पढ़ना, एक तो अल्टरनेटिंग करंट नहीं पढ़नी, ठीक है, यानी कि प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा का भी आपको कोई जरूरी नहीं है आप इसको पढ़े, ठीक है। इसके बाद आपके सीएस और ईएमडब्ल्यू यानी कम्युनिकेशन सिस्टम और विद्युत चुंबकीय तरंग, संचार व्यवस्था और विद्युत चुंबकीय तरंग, ये नहीं पढ़ना। इसके बाद आपको सेमीकंडक्टर भी नहीं पढ़ना, है ना, अर्धचालक वाला चैप्टर नहीं पढ़ना आपको। इसके बाद बात करें तो और क्या रहा आपने, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नहीं पढ़ना। इसके बाद आपको एटॉमिक स्ट्रक्चर भी नहीं पढ़नी, भाई नहीं पढ़नी, देखो स्ट्रक्चर ऑफ एटम तो न्यूक्लियस में आ जाएगा, परमाणु संरचना भी नहीं पढ़ना है, परमाणु संरचना प्रकाश विद्युत प्रभाव नहीं बात करनी है, लेकिन इसमें से डी ब्रोगली पढ़ लेना, प्रकाश विद्युत प्रभाव वाले में केवल डी ब्रोगली पढ़ लेना बस, और एक क्वांटम सिद्धांत ये पढ़ लेना, दो टॉपिक, आइंस्टीन का क्वांटम सिद्धांत, रिलेटिविटी थ्योरी और जो है डी ब्रोगली, ये अभी पढ़ाएंगे अपन आगे, अभी पढ़ाया नहीं है ट्वेल्थ पोर्शन। एटॉमिक स्ट्रक्चर में से कुछ भी नहीं पढ़ना है, ठीक है साहब। तो ये रही आपके सिलेबस की बातें। इसमें से अब आपकी बात यह आती है कि लैब के हिसाब से सर अगर हम पढ़ना चाहे तो इनमें से कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं। लैब असिस्टेंट के हिसाब से जो ग्रेड और लैब दोनों का देंगे उनको बता दूं बेटा हो, उनको क्या पढ़ना है। उनको देखो, एक तो एसएचएम पढ़ लेना, एक वेव पढ़ लेना, एक सरफेस टेंशन पृष्ठ तनाव, ये फिजिक्स में नहीं है लेकिन केमिस्ट्री के हिसाब से पढ़ लेना। और यहां से फिर आपका कौन सा चैप्टर, सेमीकंडक्टर पढ़ लेना और एक एटॉमिक स्ट्रक्चर। ये जो आपके ग्रेड में से हटाए गए ये लैब में है, इन चैप्टरों को आपको पढ़ना है, है ना। तो मेरा आपसे कितना कहना, कहना है कि आपका सिलेबस तो कम हुआ है, जो आपके लिए खुशी की बात है। अब आपको कम पढ़ना पड़ेगा क्योंकि स्टूडेंट जनरली यही चाहता सर हम कम पढ़े, लेकिन थोड़ी सी दिक्कत यह हो गई कि कुछ चैप्टरों में उन्होंने टॉपिक मेंशन नहीं किए, जैसे करंट वाले में तो करंट पूरी पढ़नी है, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, उसमें भी टॉपिक मेंशन नहीं है तो वो भी पूरा पढ़ना है। ईएमआई में टॉपिक मेंशन नहीं है तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है, जो विद्युत चुंबकीय प्रेरण है, वो आपको पूरा पढ़ लेना है। ये तीन चैप्टरों में टॉपिक मेंशन नहीं हो। ग्रेजुएशन पार्ट भी कम हुआ है, है ना। ट्वेल्थ और इलेवेंथ में से भी चैप्टर हटाए गए। बस गलती ये हुई है कि जो चैप्टर अच्छे हैं ना, जो तुम्हारे लैब में अच्छे से काम आ जाते और वही चैप्टर अगर ग्रेड में आ जाते तो आपको मजे आ जाते। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है बेटा, कोई पैनिक होने की जरूरत नहीं है, मजे से पढ़ाई करनी है, ठीक है, बिल्कुल भी। और कोई इसमें किंतु परंतु वाली बात नहीं है। मैं जानता हूं कि लैब वाले ग्रेड वाले बच्चे लैब की भी तैयारी करते हैं, स्टूडेंट कर रहे हैं, तो आपको ये जो चैप्टर मैंने रेड से टिक कर रखे हैं, ये चैप्टर जो हटाए गए हैं ग्रेड में से, इनको लैब के हिसाब से पढ़ लेना। एक महीने बाद लैब असिस्टेंट का एग्जाम है, पहले पढ़ लेना और एक महीने बाद फिर भूल जाना, फिर ग्रेड के हिसाब से तैयारी करो। तो जो अपना सिलेबस है उसको पढ़ना है, बहुत ही छोटा शॉर्ट स्वीट प्यारा सा सिलेबस है, पैनिक होने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी, बस ज्यादा से ज्यादा हमें पढ़ाई करनी है। और जिन स्टूडेंटों को फिर भी कोई दिक्कत हो, जो गाइडेंस में नहीं आ पा रहे हो, तो वो Gs Planet के साथ जुड़े। 2nd grade के सिलेबस को Gs Planet पर बहुत अच्छे से पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट जो और गाइडेंस आते हैं या फिर जुड़ना चाहते हैं कि सर हमें तो केवल यही है कि आप जो पढ़ा दोगे वो वो पढ़ लेंगे हम, तो अगर ऐसा कुछ हो तो Gs Planet के साथ जुड़े, ठीक है। इसी के साथ मैं दीपक शर्मा आपसे विदा लेना चाहूंगा, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।